हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome to Kattiz Kitchen. Ashadhi Ekadashi आ रही है तो हम बनाएंगे कुछ साबूदाने का रेसिपीज़ जो नॉर्मली उपवास में सब खाते हैं। आज हम टेस्टी साबूदाने खिचड़ी बनाएंगे, कटलेट्स बनाएंगे और वड़ा भी बनाएंगे। मैंने दो कप sabudana को एक घंटे के लिए भिगा के रखा है। अगर खिचड़ी आपको दाना दाना अलग अलग चाहिए तो एक ही घंटा भिगाएगा, ज़्यादा मत भिगाइए। एक घंटे में अच्छे से फूल जाएंगे। अभी हम इसका ड्रेन करेंगे, जो भी एक्सेस वाटर है वो निकल जाएगा। हम उसे छन्नी में ही रखेंगे कुछ देर के लिए। तब तक हम एक कप पीनट को रोस्ट करेंगे। ये अच्छे से रोस्ट होना है। इसको रोस्ट करके हम लोग इसका पाउडर बनाना है दरदरा। नॉर्मल पीनट पाउडर के लिए जैसे बनाते हैं वैसे आप इसको रोस्ट करके ऊपर इसका स्किन निकाल दीजिए और ऐसा दरदरा आपका पाउडर बनाइए। हम एक बर्तन में लिया है one third cup of oil, थोड़ा सा मस्टर्ड, जीरा, मूंगफली और हींग। अभी हम इसमें डालेंगे आठ से दस कड़ी पत्ता और चार ग्रीन चिलीज़ छोटे छोटे टुकड़े। अभी दो मिनट हाथ हिलाने के बाद डालेंगे टू चॉप्ड पोटैटोज़। मैंने छोटे छोटे पीसेस काटा है पोटैटो को। पोटैटो कुक होने के लिए कितना लगता है उतना ही हम लोग नमक डालेंगे, इससे जल्दी पोटैटो कुक हो जाएगा। हम तैयार करेंगे तब तक sabudana. साबूदाने के मिक्सचर में डाला है एक कप मूंगफली पाउडर, नमक स्वादानुसार, दो चम्मच शक्कर। इसे अच्छे से हम मिलाएंगे। मैंने इधर करीबन वन एंड हाफ स्पून जितना लिया है नमक, आप अपना स्वाद अनुसार ले सकते हैं। अभी पोटैटो रेडी है तो इसमें डालेंगे sabudana. साबूदाने को सैगो बोलते हैं इसे। इसे अच्छे से हम कम से कम दस मिनट के लिए इसे हाथ हिलाते ऊपर नीचे करते हम लोग इसको कुक करेंगे। पूरा दस मिनट तक कीजिएगा लो फ्लेम पे, तो अच्छे से बीच बीच में हाथ हिलाए ऊपर नीचे कीजिए तो अच्छे से दानेदार और एकदम सॉफ्ट sabudana बन के आपका रेडी हो जाएगा। ज़रूर आप इस एकादशी को इसका ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी रहता है। Thank you very much. अब हम देखेंगे हमारा नेक्स्ट sabudana recipe, sabudana cutlet. देख रहे हैं ना, बहुत ही हेल्दी है और बहुत ही टेस्टी, पटक से बन जाता है। अगर कोई गेस्ट आ रहे हैं आपके घर में तो भी पटक से बनता है, उपवास के लिए भी बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाता है। स्वीट दही और बटर मिल्क के साथ इसे सर्व करेंगे तो एक्सट्रीमली टेस्टी उपवास रेसिपी आपका बन के रेडी हो जाएगा। देख रहे हैं ना कितना अंदर से सॉफ्ट है और क्रिस्पी है। देखिए इतना सॉफ्ट है, इतना हल्का फुल्का लग रहा है ना, एकदम टेस्टी रहता है और बहुत ही आसान है इसको बनाना। मैंने लिया है दो बॉइल्ड पोटैटो, ये मीडियम साइज़ का पोटैटो मैंने अच्छे से बॉईल किया है, लेकिन इतना भी ज़्यादा बॉईल नहीं किया है कि वो बहुत ही पानी पानी छोड़े। नॉर्मली ये थोड़ा थिक है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं छोड़ता है।
अभी हम डालेंगे इसमें sabudana आधा कप, जो मैंने साबूदाने को अच्छे से मिक्सर में पाउडर कर दिया है। थोड़ा सा वन फोर्थ स्पून जितना अदरक लिया है और हरी मिर्च दो चम्मच लिया है पीनट पाउडर, मूंगफली का पाउडर, एक स्पून नमक। हम इसे अच्छे से मिलाएंगे, हाथ से मिलाएंगे, चम्मच से तो हाथ से बहुत अच्छा हो जाता है और अच्छे से बाइंडिंग भी रेडी हो जाएगा। अगर आपका पोटैटो बहुत ही पानी पानी है, बहुत ज़्यादा आपने बॉईल किया है तो थोड़ा सा आपको सागो पाउडर यानी sabudana पाउडर एक्स्ट्रा लगेगा। और ये जो मैंने दो तीन चम्मच जितना पानी डाला है वो आप स्किप कर सकते हो। अच्छे से बाइंडिंग होने के लिए मैंने फोर टू फाइव स्पून जितना पानी डाला था। आप बिना पानी आप सॉफ्ट आटा बना के रख सकते हो। इसको हम देंगे ten to fifteen minutes rest. इससे sabudana का जो भी आटा है अच्छे से फूल जाएगा। अभी मैंने एक प्लेट को एक चम्मच तेल डाल के ग्रीस किया है। हमारा जो भी जितना भी आटा मैंने पूरा लिया है और थोड़ा सा ऑयल लगा के प्रेस कर रही हूँ। थाली पीठ जैसे बनते हैं ना वैसे प्रेस कर रही हूँ। देखिए अपने आप वो सॉफ्ट भी हो रहा है और साबूदाने अच्छे से पोटैटो के साथ मिक्स हो गया है। इसको हम कटलेट का शेप देंगे। आपका मनपसंद शेप दे सकते हैं। मैंने इस यहाँ पे रेक्टेंगल का शेप दिया है। एकदम अच्छे से कट हो रहा है। बहुत ही अच्छा सॉफ्ट डो बन के रेडी हो गया है दस से पंद्रह मिनट रेस्ट करने के बाद। अभी हम इस कटलेट को एक इंग्रेडिएंट में डाल डालेंगे जो उसको टेस्टी भी बनाता है और क्रिस्पी भी, वो है डेसिकेटेड कोकोनट। डेसिकेटेड कोकोनट ऊपर से कोट करेंगे, इससे हमारा कटलेट बहुत देर तक क्रिस्पी रहेगा और बहुत ही टेस्टी भी बनेगा कोकोनट फ्लेवर का। देख रहे हैं ना कितने अच्छे आसानी से आ रहा है बर्फ़ी की तरह। इसको अच्छे से कोट करेंगे और करेंगे डीप फ्राई। मैंने ऑयल कम ही लिया है क्योंकि ये बहुत कम ऑयल पीता है, ज़्यादा ऑयल नहीं लगता है इसको। और नॉर्मली जो भी बचता है वो ऑयल रीयूज़ करना अच्छा नहीं है हेल्थ के लिए करके मैंने हमेशा मेरे वीडियो में आपने देखा होगा मैं कम ही ऑयल लेती हूँ। अभी मैं कम ऑयल में ही इसको तल रही हूँ। मीडियम फ्लेम में अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको तलेंगे। देखिए एक क्रिस्पी भी है और वेरी वेरी हल्का फुल्का टेस्टी कटलेट रेडी हो गया। देखिए कितना अच्छा सा कितना सॉफ्ट बन के रेडी हो गया है। ज़रूर बना के आप भी खाइए, सबको खिलाइए इस आषाढ़ एकादशी उपवास में।
है ना, सुंदर लग रहा है। कोई गेस्ट आ रहा है तो फटक से बन के रेडी हो जाता है। या आप बना के कटलेट शेप में ही कट करके फ्रीज़र में एक बॉक्स में, एयर टाइट बॉक्स में रख के फ्रीज़र में महीना भर स्टोर करके भी रख सकते हो। जब चाहे तब निकालो, फ्राई करो, खाओ। डेफिनेटली ट्राई करके बताइए कमेंट बॉक्स में कैसे बनाए। मैं दही में थोड़ा सा चीनी डाला था और बटर मिल्क के साथ सर्व करेंगे तो बहुत ही बढ़िया रहता है। अब बनाएंगे sabudana vada. Sabudana vada तो सबको फेवरेट है, महाराष्ट्रियन स्पेशल डिश है। देखिए कितना अच्छा बन के रेडी है, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट sabudana vada. भिगो के रखा था जो वन एंड हाफ कप बन के रेडी हो गया है। मैंने वड़ा के लिए तीन से चार घंटे तक भिगाया था sabudana को। उसमें डाला है आधा cup boiled potato, potato boil करके मैश करके डाला है और डाला है आधा कप पीनट पाउडर, मूंगफली का पाउडर दरदरा पिसा हुआ, एक स्पून नमक और तीन से चार हरी मिर्च। आपके हिसाब से हरी मिर्च काट के डालिए, ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और एक्चुअली कड़ी पत्ता भी डालते हैं, बहुत ही टेस्टी रहता है। मेरे पास ख़त्म हो गए थे फ्रेश कड़ी पत्ते तो मैंने नहीं डाला है उसमें। आप इसको कोथिम्बीर वगैरह डालते हैं लेकिन ये स्टोर करने को नहीं होता है, इसकी वजह से नॉर्मली अगर कोथिम्बीर रखना है तो आप इसको स्टोर नहीं कर सकते, अभी बनाओ अभी खाओ। अगर आपको स्टोर करके रखना है फ्रीज़र में तो आप इसको कोथिम्बीर मत डालिएगा, धनिया मत डालिएगा इसमें। अभी मैंने इसको डाला दिया है साबूदाने वड़े का शेप। बहुत सारे वड़ा बन के रेडी हो गया है हमारा। अभी ये भी तेल बिल्कुल नहीं पीता है, इसकी वजह से मैंने बहुत ही कम तेल में इसको बना रही हूँ। आप देखिए मेरा सब बहुत सारे वड़ा तलने के बाद भी ऑयल वैसे का वैसा ही रहता है। मैं आपको एंड में दिखाऊंगी। इसको हम एकदम लो फ्लेम में या लो मीडियम बोल सकते हैं, बहुत हाई मत रखिए क्योंकि ये वन सेंटीमीटर थिकनेस का जो वड़े है ना पूरे अंदर तक पकना चाहिए। इसकी वजह से लो या मीडियम लो में रख के हम गोल्डन ब्राउन, पूरी गोल्डन ब्राउन होने तक तलेंगे तो अंदर सॉफ्ट ऊपर से क्रिस्पी बन के तैयार हो जाएंगे। डेफिनेटली आप उपवास में ये सब रेसिपीज ट्राई करके देखिएगा और चैनल को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और press the bell icon to get the notification of my next video. Thank you very much for watching a video. देखिए मैंने इतना सारा तल दिया है लेकिन ऑयल वैसे का वैसा ही है। डेफिनेटली ट्राई करके देखिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइए मुझे कैसे बना करके। Thank you.